नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राम राम। लेकिन अभी गुड मॉर्निंग नहीं, गुड इवनिंग हो रखा है, क्योंकि कल मैं दिल्ली गया हुआ था और फिर जब दिल्ली से लौटा तो पूरी रात का सफ़र था, लेट तक सो रहा था। उसके बाद बहुत सारे ऑर्डर पेंडिंग में पड़े थे तो ऑर्डर वाले सारे काम फिनिश किए। उसके बाद अभी शाम को फ्री हुआ हूँ, फ्री होकर अभी आपके लिए वो लोग बना रहा हूँ। और आज आपको मैं थोड़ा सा दूसरे खेतों का टूर करवा देता हूँ। ये जो खेत पड़ता है ये बिल्कुल अपने घर के जस्ट पास में ही खेत है। जैसे इस साइड में घर है, इधर ही अपना फार्म है और फार्म के पास में ये लगभग दस बीघा खेत है। तो ये खेत का तो मैंने दिखा दिया, इधर सरसों लगा रखी, इधर गाँव लिए चारा लगा रखा, बाकी आगे गेहूँ लगा दिया, इधर ही अपने गाजर और मूली लगा दी। लेकिन उसके अलावा अपने पास दो तीन खेत हैं, उसके खेतों का भी टूर करवा देता हूँ कि उनमें अपने कौन कौन सी फसलें लगा रखी हैं। बाकी अभी शाम का टाइम हो रखा तो गायों का थोड़ी देर में चारा पानी होने वाला है। इधर ही अपने अनूप सर लगे हुए हैं दाना निकालने में। दो दिन के टाइम में अपन दाना गर्म रखते हैं मतलब पकाने के लिए, और वो शाम के टाइम में मिक्स कर देंगे सभी गायों को। ये देखिए आप लोग, इसमें गेहूं का दलिया है और जितना भी दाना पकता है अपना सारा हारों भी पकता है। और बाकी अभी गायों को दिन के टाइम में अपने साइड के बाहर ही रखते हैं, साइड के अंदर नहीं करते, क्योंकि सूर्य देवता दिन के टाइम में बहुत ही कम निकलते हैं। और साइड के अंदर अपन गायों को तभी करते हैं जब बाहर धूप बहुत ज़्यादा रहती है और पिछले चार पाँच दिन से सर्दी ज़्यादा होने लगी, तो फिर साइड के अंदर गायों को रखने का कोई पर्पज़ नहीं है। बाकी गायों को रात के टाइम में साइड के अंदर नहीं करते। जो दो तीन गायें हैं जिनकी ताज़ा ताज़ा डिलीवरी थी उन्हीं को साइड के अंदर करते हैं, बाकी ये सभी रात के टाइम में बाहर ही रहती हैं। और इधर ही मम्मी लगी हुई है जो खेजरी के पेड़ों की छंगाई की थी, तो इनकी साफ़ सफाई करने में इनकी जो सूखी लकड़ियाँ हैं वो सबको अलग कर लेंगे। अभी आपको अपने दूसरे खेत में लेके आया हूँ। इधर ही अपना खेत लगता है, इधर ही अपनी बाइक रही। और ये खेत पे हमने कुछ ऐसे कांटे लगा रखे हैं ताकि जो और पशु वगैरह रहते हैं वो डायरेक्ट खेत के अंदर ना घुसें। ये रहा अपना खेत, ये देखिए आप लोग। और इस खेत में अपने सारे में सरसों लगा रखी है। ये खेत अपना है लगभग छः बीघा के आसपास, छः साढ़े छः बीघा ऐसे कुछ बनता है। और लगभग पंद्रह बीस दिन के आसपास हो गया सरसों लगाए हुए। ये देखिए आप लोग। और अभी इसमें सिंचाई होगी चालीस दिन के बाद में, यानी कि पंद्रह बीस दिन हो गए, पंद्रह बीस दिन बाद में इसमें सिंचाई करेंगे, क्योंकि सरसों में जो पहली सिंचाई रहती है वो चालीस दिन के बाद होती है। ये देखिए आप लोग, अपने अपने गांव के फार्म में जो बाद में मिट्टी डाली थी, लगभग पचास साठ ट्रॉलियाँ अपने मिट्टी की डाली थी, वो सारी मिट्टी अपने इस खेत से उठाई थी, इस कोने में से। तो यहाँ पे देखो ढलान हो रखा है, बाकी उस साइड में ऊंचाई है, तो वो ढलान ढलान इसीलिए हो रखा है क्योंकि यहाँ से बहुत सारी मिट्टी उठा ली थी हमने। ये देखिए आप लोग, इस कोने में से बहुत सारी मिट्टी उठी थी। और अभी आपको अपने नेक्स्ट खेत में लेके चलता हूँ।
इधर ये बाइक रोक दी मैंने क्योंकि आगे रास्ता थोड़ा सा ज़्यादा ही ख़राब है और उधर थोड़ी सी दूर में आगे रोड निकलती है, पक्की रोड है, वहाँ से थोड़ा सा कच्चा रास्ता निकलता है। आगे उस साइड में अपना खेत है। बाकी ये जितने भी खेत आपको दिखाई दे रहे हैं दूर दूर तक, जहाँ तक आपकी नज़र जाती है, वो सारे खेत अपने ही रिलेटिव लोगों के हैं, मतलब अपने चाचा ताऊ, मतलब अपनी फैमिली वालों के हैं। मतलब मेरे जो परदादा थे, सारी ज़मीन मेरे परदादा की थी पहले, लेकिन उसके बाद में उनके संतानें बढ़ती गई बढ़ती गई और ज़मीन ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ती गई। बाकी आपको मैं अपने खेत में लेके चलता हूँ। इधर ये खेत है अपना सामने वाला, और ये खेत अपने घर से लगभग छः से सात किलोमीटर दूर पड़ता है, इसीलिए मैं आपको बाइक पे लेके आया हूँ इधर। और इस खेत में अपने चने लगा रखे हैं और चने की फसल बहुत बढ़िया खड़ी है इसमें। ये देखिए आप लोग, ये छोटे छोटे चने के पौधे रहे। और इधर के जितने भी खेत हैं, जितने भी खेत हैं, जहाँ जहाँ तक आपकी आगे लंबी नज़र जाएगी, सभी में चने लगा रखे हैं। टोटल चने की मतलब फसल लगा रखी है इधर खेतों में। इसका रीज़न ये है कि इधर की जो ज़मीन है ये बहुत ज़्यादा रेतीली ज़मीन है, आपको दिखाई भी दे रहा होगा, दूर दूर तक ऐसी टिल्ले टिल्ले ही हैं। इसलिए यहाँ ज़मीन से जो पानी निकलता है वो बहुत ही लिमिटेड है, और जो पानी निकलता भी है वो बहुत ही ज़्यादा खारा पानी रहता है। इसलिए इस साइड में बोरवेल बहुत ही कम है, ना के बराबर बोरवेल है। और अपने जितने भी खेत हैं अपने रिलेटिव लोगों के, किसी के खेत में बोरवेल नहीं है, इसलिए इधर चने की फसलें लगाते हैं। बाकी जहाँ पे बोरवेल की सुविधा रहती है, पानी की सुविधा, वहाँ फार्मर या तो सरसों लगाएगा या फिर गेहूँ लगाएगा। और ये जो अपना खेत है, ये खेत लगभग साढ़े पाँच छः बीघा ज़मीन है और सारे में अपने चने लगा रखे हैं। इसके अलावा अपने पास एक खेत और है, वो खेत अपने किसी दूसरे फार्मर को लीज पे दे रखा, वो फार्मर उसमें खेती करते हैं, उन्होंने शायद मेरे ख्याल से सरसों लगा रखी है। उसमें होता ही है कि खेत अपना है, खेती वो करते हैं और बदले में अपने को कुछ अनाज मिलता है या बदले में वो पैसे मिलते हैं। वो तो जब खेती होती है उस टाइम बातचीत हो जाती है कि बदले में कौन सा अनाज मिलेगा या फिर पैसे मिलेंगे। बाकी अपन तो अनाज ही ले लेते हैं, जो भी खेती करते हैं उसके बदले में कुछ हिस्सा अपने को मिलता है, बाकी का सारा हिस्सा उस उन फार्मर का रहता है। और बाकी अपने पास टोटल ज़मीन बताऊँ तो पच्चीस बीघा ज़मीन है, इसमें से चार खेत बनते हैं, मतलब टोटल चार में से एक खेत अपने किसी दूसरे फार्मर को लीज पे दे रखा है, बाकी के तीन की खेती अपन खुद संभालते हैं। इधर के जितने भी खेत हैं, जिन जिन खेतों में चने लगा रखे हैं, इन सभी खेतों में ऑर्गेनिक खेती होती है। अब इसका मतलब ये नहीं कि इधर के ये जो फार्मर हैं ये जागरूक फार्मर हैं इनका मतलब ऑर्गेनिक खेती की तरफ से ज़्यादा रुझान है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऑर्गेनिक खेती करना इनकी मजबूरी है। इसका रीज़न ये है कि खेती में काम आने वाले जितने भी केमिकल या जो भी मतलब कीटनाशक वगैरह कुछ भी मान के चलिए आप, सभी के लिए पानी चाहिए रहता है। एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊँ, जैसे अपना ये खेत है, इसमें अपने चने लगा रखे हैं। अब मैं ये चाहूँ कि इसमें मैं यूरिया का छिड़काव करूँ ताकि मेरे को ज़्यादा प्रोडक्शन मिले। अब मैं इसमें यूरिया डालूंगा तो यूरिया डालने के बाद मुझे इसमें सिंचाई करनी पड़ेगी। अब पानी इधर है नहीं तो फिर सिंचाई मतलब हो नहीं सकती, और मतलब बिना सिंचाई के फिर यूरिया डालने का कोई मतलब नहीं है, फालतू में पैसा वेस्ट जाएगा। ऐसे डीएपी का सिस्टम रहता है, बाकी जो भी केमिकल डालते हैं उस वैसा ही उनका सिस्टम रहता है। यानी कि केमिकल डालने से पहले सिंचाई होगी या बाद में सिंचाई करनी पड़ेगी, बट पानी 99% चाहिए रहता है। लेकिन इधर के किसी भी खेत में सिंचाई की कोई व्यवस्था नहीं, सारी फसल बारिश पर डिपेंड है। तो इधर के जो फार्मर उनकी मजबूरी है ऑर्गेनिक खेती करने की। अभी आपको एक छोटी सी रोचक जानकारी और बता देता हूँ। इधर आपको जितने भी पेड़ दिखाई दे रहे हैं दूर दूर तक, उन पेड़ों में सबसे कीमती पेड़ ही रहता है। इसकी लकड़ी बहुत बेशकीमती रहती है, इसको रोहिड़ा बोला जाता है। ये देखिए, ये भी रोहिड़ा का पेड़ है, ये भी। और इधर के जितने भी खेत हैं उन्हें रोहिड़े के पेड़ बहुत ही ज़्यादा हैं। बाकी आपको खेजड़ी के पेड़ मिलेंगे या कुछ कुछ जो देसी बबूल रहता है उसके पेड़ मिलेंगे। अभी चलते हैं वापस अपने घर। अभी जस्ट मैं बाहर से अंदर अपने इस रूम में अपने ऑफिस में, तो देखता हूँ हमारे एक मेहमान आए हुए हैं, हमारे एक गेस्ट। ये देखो आप लोग, अरे रुको रुको, मेरे ख्याल से ये तितर का बच्चा है, ये अंदर रूम में आया हुआ था। हाँ आजा आजा, इधर आजा। ये देखो यार कितना प्यारा बच्चा है, ये देखो। <laughs> किधर जा रही, इधर आजा, इधर आजा। हम्म। ये देखो, इधर आजा। इसके पीछे छुपेगा ये, मैं गमला रख देता हूँ। इधर मत जा, इधर चल, इधर चल, वापिस चल, वापिस वापिस चल। अरे देखो ये इधर ही जाने की जिद कर रहा। इधर चल, इधर चल, हाँ इधर चल। किधर जाएगा?
इधर आ जा, इसके पीछे, इसके पीछे चला जा अभी। और अभी मम्मी ये रात का खाना बना रही है अपना। ये देखिए आप लोग, इधर ही आटा लगा रखा और जिस बर्तन में आटा लगा रखा है ये मिट्टी का बर्तन है, पूरा पूरा मिट्टी का बना हुआ है ये। और खाने में बना आज इधर ये गेहूं की रोटियां हो गई और ये हरी मिर्च की चटनी है, ये देखिए आप लोग। और इधर ये मक्खन हो गया। मक्खन हमारे खाने में ज़रूर शामिल रहता है, चाहे सुबह का खाना हो, दोपहर का हो या चाहे रात का खाना हो, मक्खन पक्का मिलेगा। और इधर ये अपना Kasutam का कैर का अचार, ये देखिए आप लोग। और इधर ये अपना बहुत सारा दूध, अपना देसी गायों का दूध। ये है अपना सारा शाम का खाना। इधर ये चूल्हे पे रोटियां बन रही हैं। अपन घर पे जो भी खाना बनता है, सुबह हो, शाम हो, दोपहर हो, सारा खाना चूल्हे पे बनता है। जो गैस पे खाना बनाते हैं वो कभी जैसे बारिश आ जाती है या लकड़ियाँ जब गीली हो जाती हैं तो ऐसी कभी सिचुएशन में बनाते हैं। ये देखिए आप लोग। और अब मैं भी अपना खाना लगवा लेता हूँ। अभी आने वाली अपनी गर्मा गर्म रोटियाँ। अब करते अपना खाना शुरू। ये देखिए आप लोग, और मक्खन के साथ रोटी हो और सर्दी का मौसम हो, मज़ा आ जाता है। अभी मैं घर के पीछे बाहर खेत में आया हुआ हूँ। ये जो तितर का बच्चा है, तितर नहीं शायद ये बटेर है। ये जो बटेर का बच्चा है इसको खेत में छोड़ने के लिए, क्योंकि ये जो छोटे छोटे जानवर रहते हैं ये ऐसे जंगल में या खेत में खुश रहते हैं, इसको घर के अंदर नहीं रख सकते अपन। अगर ये रात भर मेरे पास रहेगा तो शायद ये ऐसे दीवारों पे टकरा के घायल हो सकता था, तो इसलिए इधर मैं खेत में छोड़ने के लिए आया हूँ। और इधर काफ़ी घास उगा हुआ है, ये देखिए आप लोग, तो इसमें चला जाएगा ये, यहाँ छोड़ देता हूँ। हाँ ये देखो आप लोग, अभी इनकी पूरी फैमिली है। मैंने सुबह देखा था तो पंद्रह बीस बच्चे थे ऐसे छोटे छोटे ये। अभी इसकी मम्मी ढूंढ लेगी इसको रात में। और ये ज़्यादातर रात में ही घूमते रहते हैं, दिन में बहुत कम निकलते हैं बाहर।
अब ये कंफ्यूज हो रखा खुद ही। <laughs> अभी थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, एक सी एक्टिविटी देख लेते हैं। इसको इधर मैं अपने फार्म पे ले आया गांव के पास, क्योंकि जब मैंने इसको खेत में छोड़ा और मैं वापस चलने लगा तो ये पीछे पीछे आ रहा था मेरे, और अब आके ऐसे हाथ पे बैठ गया। अभी हाथ से उतरने का नाम ही नहीं ले रहा। अब पता नहीं है क्या सोच के मेरे पीछे पीछे आ रहा है। तो मैंने सोचा कि ठीक नहीं है, बाहर सेफ नहीं है, क्योंकि बाहर जो शिकारी पक्षी रहते हैं वो इसका शिकार कर सकते हैं। तो फिर मैं इसको ले आया अपने फार्म पे। लड्डू इससे मिलो। <laughs> सूंघ रही है लड्डू। अरे चाटने की चीज़ नहीं है, छोड़। अब इसको मैंने फार्म पे ले, रख लेता हूँ, सुबह देखेंगे इसका, क्योंकि बाहर सेफ नहीं है। बाहर बिल्ली भी रहती है, कुत्ते भी हैं, शिकारी पक्षी भी हैं। और इसका मैं देखता हूँ किधर, इधर बोरियों के पास। अरे इतना बड़ा चूहा, अरे पूरी फैमिली इनकी। ये देखो, वाह, बड़े वाला चूहा उधर गया, पता नहीं घुस गया। चूहे से बच के रहना मेरे भाई। <laughs> इसको मैं छोड़ता हूँ इधर कोने में, इधर ड्रम के पास में छोड़ देता हूँ। उतर जा, उतर जा, अरे उतर जा, अरे यार उतर जा। <laughs> हाथ से उतर ही नहीं रहा। उतर जा, उतर जा। हाँ इधर बैठ जा, इधर बैठ जा, इधर बैठ जा, ठीक है। इसको इधर रहने देता हूँ और इसी के पास एक बोरी ला के रख देता हूँ। ये थोड़ा सा सेफ्टी का काम करेगी बोरी, अब ठीक है। और भी अब हमारा भी सोने का टाइम हो गया। इधर है अनूप और ये चारपाई अपनी। और आज का व्लॉग इधर ही ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो चली गई हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद, राम राम, बाय और गुड नाइट।